नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ नरेश कुमार। आप देख रहे हैं मेरा अपना JH Tree Hindi YouTube channel. आज मैं आपको पेड़ के महत्व के बारे में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। पेड़ प्रकृति का एक अनमोल उपहार है। पेड़ों के कारण वो इस हरी भरी पृथ्वी और हमारे जीवन का खुशहाल है। पेड़ एक हमारे लिए सच्चा योद्धा है जो जन्मों से हमारे लिए प्रदूषण से लड़ता रहा है और हमें स्वस्थ पर्यावरण देता है। और यह पेड़ पौधा हमारी पृथ्वी पर हजारों वर्षों से हैं। इनका प्रयोग हम लकड़ी, फूल, फल, बीमारियों और अनेक जड़ी बूटियों में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। पेड़ हमारे जीवन के अस्तित्व हैं। पेड़ों के बिना धरती पर जीवन की कल्पना करना असंभव है। पेड़ प्रकृति का वो then है जिसका कोई विकल्प उपलब्ध नहीं है। पेड़ों पर कई जीव जंतु बैठते हैं, उन पर अपना घोंसला घर बना लेते हैं। पेड़ पर्यावरण से कार्बन डाइऑक्साइड CO2 लेके बदले में हमें ऑक्सीजन देता है। ये धरती पर अमूल संपदा के समान है। पेड़ों की कमी से धीरे धीरे प्रकृति का संतुलन बिगड़ा रहता है और यह हमें ऑक्सीजन बहुत कम दे पाता है और यह हमें फल, फूल और सब्जियां भी देता है। हमें पेड़ों को काटना नहीं चाहिए, प्रतिदिन एक पौधा लगाना चाहिए। पेड़ हमें स्वस्थ हवा और छाया भी देते हैं, हम इनके नीचे बैठ भी सकते हैं। हमें अपने चारों तरफ पेड़ पौधों से हरा भरा रखना चाहिए। ये हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पेड़ों को हमारे गृह में महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। शहरों में पेड़ नहीं होने के कारण वहाँ पर वर्षा कम होती है, वायु प्रदूषण भी अधिक मात्रा में रहता है। अगर पेड़ों की कटाई निरंतर इसी गति से चलती रही तो एक दिन नहीं है जब पृथ्वी का विनाश हो जाएगा। पेड़ हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए हमें लोगों को जागरूक करना होगा और अधिक से अधिक पेड़ लगाने होंगे, जिससे हमारे आने वाला भविष्य सुरक्षित रहे और ज़्यादा से ज़्यादा ये हमें बहुत हर चीज़ के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। इसलिए ज़्यादा से सभी लोग अपने घर में भी लगाते हैं, कोई गमले में, कोई कैसे सब लगाते हैं। ये थे हमारे पौधे के कुछ महत्वपूर्ण। धन्यवाद दोस्तों।